कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री ने किसी अधिकारी को कहा कि अपने मुख्यमंत्री को थैंक्स कहना कि हम ज़िंदा वापस आ गए। ये स्टेटमेंट थोड़ा सा अलग है। देखिए, अगर ये स्टेटमेंट केवल हिंदुस्तान के लोग सुन रहे हैं, ये स्टेटमेंट केवल भारत तक रह जाए, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जरा सोचिए, एक विदेशी मीडिया जब इसे सुनेगी तो क्या सोचेगी कि कोई प्रधानमंत्री अपने देश में कह रहा है कि हम सुरक्षित ज़िंदा वापस आ गए। आप ये बोल सकते थे प्रधानमंत्री के कार्यालय के जो भी अधिकारी हैं कि हम सुरक्षित वापस आ गए, लेकिन जो होता है ना कि ज़िंदा वापस आ गए, काफ़ी हार्ड वर्ड हो जाता है ये कि मतलब आपने ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि देश आप ही का है। अल्टीमेटली आप कहीं भी जाते हैं तो हमारे प्रधानमंत्री से ही हमारी पहचान होती है। कोई राज्य के मुख्यमंत्री को नहीं जानता है, किसी को नहीं पता कि अमेरिका के पचास राज्यों में किसी एक राज्य का मुख्यमंत्री का नाम, सब वहाँ जो बाइडन को जानते हैं। अगर मान के चलिए पुतिन कहते हैं कि बहुत धन्यवाद कहते हैं उस राज्य के मुख्यमंत्री को कि हम ज़िंदा वापस आ गए तो भारत के लोग क्या सोचेंगे? आपको जानकर ताज्जुब होगा, चीन का राष्ट्रपति शी जिनपिंग पिछले दो साल से कहीं नहीं गया है, क्योंकि वहाँ गृह युद्ध का माहौल चल रहा है, लेकिन उसकी मीडिया ने इसको छुपा के रखा है। उसके प्रधानमंत्री वर्चुअल मीटिंग में जाते हैं, अभी तक कहीं दो साल से बाहर नहीं निकला क्योंकि आंतरिक कलह चल रहा है। तो ये जो स्टेटमेंट है, अगर इंडिया तक में है तो कोई दिक्कत नहीं, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन खुद से सोच के देखिए बाहरी मीडिया, ये इंटरनेशनल जो लीडर हैं, ये क्या सोचेंगे? क्योंकि जब ये लोग भी भारत में आते हैं ना तो इन लोगों की भी सिक्योरिटी एसपीजी और एनएसजी कमांडो ही करती है। तो कल को ये सब भी कहेगा सब भैया तो आप आप अपने कह रहे हैं कि हम ज़िंदा वापस आ गए। तो विदेश में थोड़ी सी छवि खराब होगी खुद हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं, इतने दिलेर हैं, आप दिलेरी की बात कहते हैं, बिना बताए 2015 में नवाज़ शरीफ की पोती की शादी में गए थे। हमारा सबसे बड़का दुश्मन, जहाँ से कभी हमारी दोस्ती की कोई उम्मीद नहीं रहती थी, पाकिस्तान हमेशा कभी टेररिस्ट अटैक, कभी कश्मीर का इशू, वहाँ हमारे प्रधानमंत्री, देखिए यहाँ पे 2015 में नवाज़ शरीफ की पोती की जब शादी थी, ग्रैंड डॉटर की, बिना बताए चले गए थे। अफ़गानिस्तान दौरे पे वहाँ से अचानक चले आए वहाँ पर। तो वहाँ पे इन्होंने नहीं कहा कि हम ज़िंदा वापस आ गए, जबकि जब वहाँ पे प्रधानमंत्री जब गए थे 2015 में, हम लोग न्यूज़ देखे लोग तो धक धक कर रहा था, अरे भैया बिना बताए गए हो वही वहाँ जगह पे। क्योंकि काफ़ी मोदी जी जो है पाकिस्तान को लेकर पीओके के लोग काफ़ी हार्ड डिसीज़न लेते हैं, तो थोड़ा सा आदमी को भी रहता है कि हमारा प्रधानमंत्री दुश्मन के घर में गया है। और वो भी जो गए थे ना, भारत के हेलीकॉप्टर नहीं था, नवाज़ शरीफ के अपने हेलीकॉप्टर में बैठ के गए थे, पता नहीं पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर चाइना से खरीदा था, क्या होता क्या नहीं। तो वहाँ पे ये स्टेटमेंट नहीं था, ऐसा नहीं होता। कह देना चाहिए था कि हाँ सिक्योरिटी में बहुत ग्लीच हुआ, सिक्योरिटी में ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन एक होता है ना ज़िंदा वापस आना, वो भी प्रधानमंत्री के मुँह से थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लगने लगता है, भैया तब हम लोग कहाँ जाएँगे भाई। प्रधानमंत्री के ऊपर हर महीने पचास करोड़ रुपए खर्च होते हैं सिक्योरिटी में, एक दिन में एक करोड़ साठ लाख पर दिन का खर्चा है, अगर ये दिल्ली में बैठे हैं तो। और।